Hi everyone, so welcome back to my YouTube channel in styleup Shiksha. Myself Shiksha Singh. आज मैं आप लोगों को बताने वाली हूँ बनारसी सिल्क की साड़ी कैसे ड्रेप करें, वो भी बॉडी पे फिट कैसे दिख सकती है ये साड़ी, क्योंकि ये साड़ी बहुत ही ज़्यादा फूली साड़ी होती है, सभी लोग इसको ड्रेप नहीं कर पाते हैं। तो सारा ट्रिक्स मैं आप लोगों को बताने वाली हूँ, तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। ये रहा मेरा बनारसी सिल्क की साड़ी, उसके नीचे मैंने बेयर किया शेप बेयर पेटीकोट। आप कोई भी पेटीकोट अगर बेयर करना चाहते हो तो आप बेयर कर सकते हो। वैसे मैं सजेस्ट करूँगी आप लोगों को कि आप कोई भी शेप बेयर वाला पेटीकोट ही बेयर कीजिए, क्योंकि इस वाले साड़ी में इसका जो फैब्रिक है फूला सा दिखाई देता है। तो इसमें अगर आप कोई भी शेप बियर पेटीकोट बेयर करते हो तो बहुत ही ज़्यादा अच्छे से आपका फैब्रिक सेट हुआ दिखाई देता है आपके बॉडी पे। ये रहा मेरा लास्ट वाला फैब्रिक जो मैं अपने राइट साइड से फोल्ड करते हुए टक कर रही हूँ, क्योंकि ये आपकी हाइट के ऊपर डिपेंड करता है, या फिर आपकी हाइट लंबी है या फिर छोटी है, चाहे जैसे भी हो, चाहे जैसे भी आपकी हाइट हो उसके हिसाब से आप फोल्ड कर सकते हो। सो मैं फर्स्ट राउंड टक कर रही हूँ, जिसे बेसिक राउंड बोलते हैं। अगर आप लोग भी ऐसे ही फर्स्ट राउंड टक कर रहे हो बनारसी सिल्क की साड़ी और उसकी फिनिशिंग जो है बहुत ही अच्छे से दे रहे हो तो बहुत ही अच्छे से आपको फाइनल लुक आने वाला है। और एक बात आप लोग ध्यान देना कि टाइटली आपको बेसिक राउंड टक करना है, क्योंकि अगर थोड़ा सा भी फैब्रिक आपने कहीं छोड़ दिया तो आपका साड़ी बिल्कुल ही जो साड़ी का फैब्रिक है बिल्कुल ही अच्छा नहीं आने वाला है, फाइनल लुक तो बिल्कुल ही अच्छा नहीं आएगा। ये रहा मेरा पल्लू का साइड। तो पल्लू के साइड आप लोग देख ही रहे हो मेरा पल्लू का साइड कैसा है, उसे मैं अपने प्लेट्स में अरेंज कर रही हूँ। सो बनारसी सिल्क का जो पल्लू का पार्ट होता है वो आप लोग कैसे सेट कर पाते हो, ऐसे ही जैसे मैं सेट कर रही हूँ ऐसे ही अगर आप लोग कर रहे हो तो बहुत ही इजी तरीके से आप सेफ्टी पिन से अगर सिक्योर करते हो या फिर कोई जो कपड़ा सुखाने वाला चिमटी होता है वो भी आप यूज कर रहे हो तो बहुत ही इजी तरीके से आपका सारा फैब्रिक उसी के अकॉर्डिंग अच्छे से सेट हुआ दिखाई देगा। वो आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप सेफ्टी पिन लगा रहे हो या फिर चिमटी लगा रहे हो, एंड then आपके पास जो भी है वो आप लगा सकते हो। सो मैं प्लेट्स को अरेंज करते हुए उसे उसे जो प्लेट्स का जो सारा फैब्रिक है उसे मैं अपने हाथों से प्रेस करते हुए सेफ्टी पिन से सारा फैब्रिक सिक्योर करते हुए हर एक चीज़ मैं आप लोग को बता रही हूँ। ऐसे ही अगर आप लोग भी बनारसी सिल्क की साड़ी का प्लेट्स अरेंज करते हो तो बहुत ही इजी तरीके से सारा प्लेट्स आपका अरेंज हो जाएगा। बल्कि जब आपका सारा फैब्रिक जब सेट होगा आपके शोल्डर पे तो बहुत ही ज़्यादा प्यारा आने वाला है, क्योंकि बनारसी सिल्क की जो फैब्रिक होती हैं अगर वो अच्छे से सेट हो जाती हैं तो बहुत ही अच्छा उसका लुक आता है। सो बैक साइड से घुमाते हुए मैं सामने की तरफ ले आऊँगी। सामने की तरफ सारे फैब्रिक को ऐसे बैक साइड से घुमाते हुए आपको सामने की तरफ ले आना है।
जब आपका पल्लू का पार्ट सारा सामने की तरफ आ जाए तो उसे अपने लेफ़्ट वाले शोल्डर पे अच्छी तरीके से सेट कर लेना है। आप लोग देख रहे हो मैं सारा फैब्रिक को अच्छी तरीके से सेट कर ले रही हूँ। उसी के अकॉर्डिंग जहाँ पे मैंने सेफ्टी पिन लगाया हुआ था। जब मेरा सारा फैब्रिक अच्छी तरीके से सेट हो जाता है तो उसे मैं एक सेफ्टी पिन से सिक्योर करूँगी, क्योंकि अभी मैंने सेफ्टी पिन से सिक्योर नहीं किया है। हालांकि मैंने अभी ऊपर से ही सेफ्टी पिन सारा लगाया हुआ है। सो मैं अब अंदर से एक सेफ्टी पिन लगा लूँगी। सिंपल वाला सेफ्टी पिन मैं यहाँ पे यूज़ करने वाली हूँ, आप लोग भी सिंपल वाला सेफ्टी पिन यूज़ करिएगा। सो आप लोग देख ही रहे हो जो ब्रेस्ट के पास सारा फैब्रिक है प्लेट्स का, वो कितना अच्छा से सेट हुआ है। ऐसे ही आप लोगों का भी सेट होने वाला है। आप लोग देख रहे हो बहुत ही ज़्यादा प्यारा लग रहा है। एक एक प्लेट्स बहुत ही इजी तरीके से मैंने बैठाया हुआ है। आप लोग भी ऐसे सेट करना चाहते हो बहुत ही इजी तरीके से सेट कर सकते हो। सो नीचे वाला फैब्रिक आप लोग देख ही रहे हो, मैं घुमाते हुए सामने की तरफ ले आऊँगी। आपको पूरा ब्रेस्ट नहीं हाइड करना, हल्का सा ब्रेस्ट को हाइड करते हुए सामने की तरफ फैब्रिक को ले आना है। मैंने सामने की तरफ ले आया है सारे फैब्रिक को। आप लोग देख रहे हो ये वाला फैब्रिक मैं थोड़ा सा चिंगोड़ते हुए आप प्लेट्स में भी अरेंज कर सकते हो। वो आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप प्लेट्स में अरेंज करते हो या फिर वैसे चिंगोड़ते हुए एक सेफ्टी पिन लगा लेते हो, वो आपके ऊपर डिपेंड करता है। सो मैं प्लेट्स नहीं अरेंज कर रही हूँ, वैसे ही चिंगोड़ते हुए एक सेफ्टी पिन से सिक्योर कर ले रही हूँ अपने फैब्रिक को। उसके बाद मैं अपने फैब्रिक को प्लेट्स में अरेंज करने वाली, तो मैं राइट साइड से प्लेट्स को अरेंज करती हूँ। ये लो, ये चीज़ तो आप लोग को पता ही होगा क्योंकि मैं लेफ़्ट साइड से प्लेट्स जो है ज़्यादा मैंने नहीं अरेंज किया, मैंने ज़्यादा राइट साइड से सारा प्लेट्स अरेंज किया है। सो पहले जो फर्स्ट वाला प्लेट्स है उसे मैं साइज कर लूँगी, जिससे मेरा फैब्रिक एक्स्ट्रा बचे ना। सो मैं साइज कर ली हूँ, उसी के अकॉर्डिंग मैं सारे प्लेट्स को अरेंज करते हुए जाऊँगी। आप लोग भी अगर बनारसी सिल्क की साड़ी ड्रेप करते हो तो आप लोग भी पहले साइज कर लीजिए अपने फैब्रिक को कि मुझे कितना प्लेट्स में अरेंज करना है। उसके बाद आप प्लेट्स को उसी के अकॉर्डिंग सारे फैब्रिक जो है प्लेट्स वाला वो फैब्रिक आपको प्लेट्स में अरेंज कर लेना है। बनारसी सिल्क की साड़ी में जो फैब्रिक होता है बहुत ही सारा फैब्रिक होता है, क्योंकि ये साड़ी बहुत ही ज़्यादा लंबी होती है। अगर बनारसी सिल्क की साड़ियों में प्लेट्स बहुत सारे बन रहे हैं तो बहुत ही अच्छा लगता है। इसमें क्या होता है, प्लेट्स अच्छी तरीके से कोई लोग होते हैं जो बिगनर्स होते हैं वो बैठा नहीं पाते हैं। एंड then अगर ऐसे बिगनर्स जो हैं, अगर मेरा ये वीडियो वो लोग लास्ट तक देखेंगे तो वो उनका भी प्लेट्स मेरी तरह अच्छी तरीके से सेट हो जाएगा, क्योंकि मैंने बहुत ही अच्छे से सारा फैब्रिक सेट किया हुआ है बनारसी सिल्क का। बनारसी सिल्क का प्लेट्स जो होता है फूला फूला होता है, उसे सेट नहीं हो पाता अच्छे से, या फिर कोई दूसरे लोगों को आप हेल्प ले सकते हो। अगर अकेले ही आप लोग साड़ी ड्रेप करना चाहते हो तो मेरा वीडियो आप लोगों के लिए बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल होने वाला है, क्योंकि मैंने बहुत ही अच्छे तरीके से सारा ट्रिक्स आप लोग को बताया है। सो, अंदर की साइड से मैं एक सेफ्टी पिन से फैब्रिक को सिक्योर कर लूँगी, जिससे सारा फैब्रिक जो मेरा है अच्छी तरीके से सेट हुआ दिखाई दे और मेरा एक भी फैब्रिक इधर उधर हो ना। सो गाइज, मैं अंदर की साइड से आप लोग देख ही रहे हो कोई फैंसी वाला सेफ्टी पिन मैं नहीं लगा रही हूँ, क्योंकि यहाँ पे आपको सिंपल वाला सेफ्टी पिन लगाना है। फैंसी वाला सेफ्टी पिन आपको सामने की तरफ लगाना है, जो मैं लगा रही हूँ। ऐसे ही आप लोग भी लगाइएगा, बहुत ही अच्छा लुक आने वाला है। सो, सारा टिप्स जो था मेरा कंप्लीट हो चुका है। बस इधर उधर का जो फैब्रिक था वो अच्छे तरीके से सेट करने के बाद मेरा फाइनल लुक आप लोगों के सामने आने वाला है। आप लोग देख ही रहे हो मेरा final look, this is my final. आप लोगों को मेरा फाइनल लुक कैसे लगा? मेरे ख्याल से आप लोगों को मेरा फाइनल लुक जो है बहुत ही ज़्यादा प्यारा लगा होगा, क्योंकि मैंने बहुत ही इजी तरीके से सारा टिप्स आप लोगों को बताया है। ऐसे ही अगर आप लोग भी ड्रेप करना चाहते हो तो बहुत ही ईजी तरीके से ड्रेप कर सकते हो। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, एंड बाय।